तो हनी, चूचा, लाली, पंडित जी और भोली पंजाबन आ चुके हैं हम लोगों को हंसाने के लिए एक बार फिर से। एंड मानना पड़ेगा फरहान अख्तर और एक्सेल मीडिया वालों को बड़े शानदार तरीके से डेट को चूज किया इन्होंने 28 सितंबर। भाई सलार यानी हमारा डायनासोर जो है वो दो कदम पीछे हट गया है, तो रिलीज डेट के लिए वो जगह सबसे बढ़िया थी, वो तारीख सबसे बढ़िया थी, तो fukrey 3 के लिए चूज कर दी गई है 28 सितंबर। वेल, आप लोग जानते ही हो कि fukrey पार्ट 1 के अंदर इन्हें सपने आते थे, यानी चूचा देखता था सपने और हनी बनाता था लॉटरी के नंबर। पार्ट 2 के अंदर हमारा जो चूचा भाई है उसको होने लग जाता है देजा चू, आई मीन देजा वू, मतलब प्रेमेशन यानी फ्यूचर दिखने लगता है, और उस गिफ्ट से इन लोगों को मिल जाते हैं ढेर सारे पैसे, यानी पैसे कमाने का तरीका। और अब पार्ट 3 के अंदर तो और हिलेरियस चीज हो चुकी है, यानी चूचे का सूसू बन गया है बारूद। वाह भैया वाह, कुछ अलग ही सोचते हैं ये लोग। इनफैक्ट इसके अंदर एक एंगल और है, fukrey वर्सेस भोली पंजाबन। भोली पंजाबन और fukrey इस बार लड़ने वाले हैं आमने सामने चुनाव, लेकिन मुझे ऐसा लगता है इंटरवल के पहले ये भोली पंजाबन की गुटली में fukrey फंस जाएंगे और चुनाव जीतना तो छोड़ो, शायद लड़ भी नहीं पाएंगे और इन्हें बचानी पड़ेगी अपनी जान, और उस जान को बचाने के चक्कर में इन्हें कहीं पर छुपना पड़ेगा और वहीं पर इन्हें मिलेगा अपना नया गिफ्ट, यानी हनी, चूचा, लाली और पंडित जी को चूचे का सूसू, जो कि है बारूद, पेट्रोल। अब क्या होगी इसकी स्टोरी, ट्रेलर को बड़े शार्प तरीके से एडिट किया गया है, ज्यादा डिटेल में एक्सप्लेनेशन नहीं दिया गया है कि भैया क्या है वो गिफ्ट, क्या होने वाली है मूवी की स्टोरी, लेकिन जितना समझ में आया उतना मैंने आपसे कहा। वेल, इस मूवी के अंदर कॉमिक टाइमिंग वगैरह तो आप लोग सब जानते हो, इन सभी एक्टर्स की कमाल की है, एंड पूरा ट्रेलर हिलेरियस था, मुझे बहुत हंसी आई, मुझे बड़ा अच्छा लगा। एंड आप जो इसके कमेंट्स पढ़ोगे ना, वो भी बिल्कुल यही की यही बात बोल रहे हैं कि भैया जब ट्रेलर इतना अच्छा है तो मूवी के तो मजे ही मजे होने वाले हैं। वेल, इसके अंदर एक बात मुझे बहुत ही ज्यादा खटक रही है, हमारे जफर भाई, यानी यहाँ पर इसके अंदर अगर अली फैजल होते तो और ज्यादा मजा आता, लेकिन उन्होंने पहले ही कह दिया था कि मैं fukrey 3 का पार्ट बनना चाहता था, लेकिन वो मिर्जापुर 3 के अंदर बिजी हैं, इसीलिए जफर भाई इस मूवी के अंदर नदारत रहेंगे, यानी कि मिसिंग रहेंगे। वेल, आप लोगों को ट्रेलर कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना। एंड लास्ट का ट्रेलर का वो एरोप्लेन वाला और वो आइस क्यूब्स वाला सीन कमाल कर दिया, मजा ला दिया। अगर ऐसे 4 सीन भी पिक्चर के अंदर हुए ना तो पूरी मूवी के अंदर लोग हंसते लसते मतलब लोट पोट हो जाएंगे और मजा आ जाएगा। तो वेल, आपको ट्रेलर कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना and please it's a request, अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।